Hello friends, welcome my YouTube channel. आज हम आपको ये कपड़े पे ब्लाउज़ की कटिंग बताएँगे। अगर आप पहली बार कपड़े पे ब्लाउज़ की कटिंग कर रहे हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा बिना रुके हुए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए हम आपको यहाँ पे दिखा रहे हैं, एक तरफ हमारा लेस है और पूरा हमारा प्लेन है। तो ये हमारी साड़ी की जो पीस है वो है। तो इसको हम पहले फोर फोल्ड में कर लेंगे। तो पहले हम टू फोल्ड करेंगे, उसके बाद हम फोर फोल्ड कर लेंगे, उसके बाद हम इस पर कटिंग बताएंगे। तो friends अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो देखिए यहाँ पे हमने इसको फोर फोल्ड कर लिया है, एकदम अच्छे से।
इसको फोर फोल्ड में फोल्ड कर लिया है।
एक टू फोल्ड किया है, फिर उसके बाद टू फोल्ड और कर लिया है।
अब इसके ऊपर हम यहाँ पे ब्लाउज लेंगे।
तो ये हमने लंबाई से आधा एक फोल्ड करके फिर उसके बाद हमें बीच से फोल्ड किया है।
चौक लग गया है हमारे ब्लाउज पे। अब इसको सारे बटन्स को हम बंद कर देंगे।
अब यहाँ पे हम एक ब्लाउज़ लेंगे जो हमारे माप का होगा बिल्कुल।
उसके बाद हम इसको।
तो ये हमारे थर्टी टू इंच का ब्लाउज़ है। तो इसको हम सारे बटन्स को बंद कर लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे फोल्ड करके रखेंगे, फिर दोनों पार्ट को एक ही साथ कट कर लेंगे। तो friends ऐसा करने से क्या होता है, हमारा टाइम भी बच जाता है और अच्छे से हमारी दोनों पार्ट की सेम टू सेम कटिंग हो जाती है। तो देखिए अब यहाँ पे हमें जितना मार्जिन हमें चाहिए उतना मार्जिन छोड़ के उसके बाद हमें रखना है। तो हमने नीचे लगभग दो इंच का मार्जिन छोड़ा है और हमें यहाँ पे इस साइड हमने पूरा अच्छे से रख लिया है। अब यहाँ पे जैसा हमारा ब्लाउज है सेम वैसे हम निशान लगा लेंगे। तो friends इसमें हम बिना भगाए हुए एकदम अच्छे से आपको बता रहे हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे आपको चौक से जैसा हमारा गला है सेम वैसे हमें निशान लगा लेना है और हम टक्स का निशान बाद में लगा लेंगे, कट करने के बाद भी हम आपको बताएंगे कैसे लगाना है। तो जितना हमारा शोल्डर है हम उतना ही यहाँ पे ऐसे आर्म होल को भी मिला लेंगे। उसके बाद हम सेम ऐसी पे कट कर लेंगे, बस हम गले की कटिंग नहीं करेंगे। तो देखिए इधर हमने मार्जिन ज़्यादा छोड़ा है। तो friends आप मार्जिन थोड़ा ज़्यादा ही छोड़ें, लगभग तीन इंच का हमारा मार्जिन है। अब यहाँ पे हमें वैसे ही कट कर लेना है सेम जैसे हमने निशान लगाया है। बस हमें आर्म होल में थोड़ा मार्जिन देते हुए कट करना है, क्योंकि हमने निशान एकदम बराबर पे लगाया है। और हाफ इंच ऊपर की तरफ भी लेके हमें कट करना है। और गले की कटिंग हम दोनों पार्ट को अलग करके करेंगे, क्योंकि हमारा दोनों पार्ट इसी में है। तो देखिए friends यहाँ पे मैंने दोनों पार्ट को अलग कर लिया है। तो आपको इसमें जो भी मतलब अच्छा लगे आप बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट का कर सकते हैं। तो देखिए ये हमारा जो हाथ में है ये हमारा उल्टा है, तो इसको हम ऐसे फोल्ड करके ही हम बैक पार्ट की कटिंग करेंगे इसमें गले की। तो आपको अच्छे से ऐसे बराबर करना है, उसके बाद आपको गले का निशान लगाना है। तो देखिए हमने यहाँ पे बराबर करके रख लिया है। अब आपको हम निशान लगा के दिखाते हैं। तो आपको बिना inch tape के कैसे निशान लगाने हैं।
तो यहाँ पे हम बैक पार्ट को लेंगे और ऐसे बैक पार्ट को सिर्फ फोल्ड करेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे रख लेंगे और हम निशान लगा लेंगे। उसके बाद हम गोलाई मिला लेंगे। बस ये हमारी चौड़ाई के लिए होगा, हमें कितना चौड़ा पट्टी चाहिए आपके ब्लाउज़ के अनुसार आप पट्टी रख सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे हमने गोलाई मिला लिया है। अब इसी गोलाई को हम कट कर लेंगे। तो देखिए अब हमने इसको कट कर लिया है। अब सेम इसी तरीके से हम फ्रंट पार्ट को भी गले की कटिंग कर लेंगे। तो इसके लिए हमें अभी यहाँ पे हम एक टक्स का निशान लगा देते हैं, तो हमने नहीं लगाया था। तो हमें गले के एक इंच के बगल में इसको लगाना होता है। तो अब यहाँ पे हम फ्रंट पार्ट को ऐसे रखेंगे फोल्ड करके अच्छे से। उसके बाद हम इसमें निशान लगाएंगे। तो देखिए यहाँ पे हमें टक्स का भी निशाना भी लगाना है और हमें गले की भी कटिंग करनी है। तो हम सारे प्रोसेस करने के बाद हम टक्स का निशान लगाएंगे ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए और बहुत ही इजी तरीके से हम आपको बताएंगे। तो देखिए अब यहाँ पे हम जितना हमारा हल्का हल्का सा दिख रहा है, अब यहाँ पे हम डार्क करके आपको दिखाते हैं। यहाँ पे हमारे गले का निशान लगा लिया है, यहाँ पे देख सकते हैं। अब यहाँ पे हम टक्स का निशान लगाएंगे। तो इसके लिए हमें यहाँ से हमें तिहाई भाग पे आगे वाले टक्स का निशान लगाना है, क्योंकि हम बीचों बीच नहीं लगाएंगे, नीचे भी हमारा फोल्ड होगा। और यहाँ पे हमें जो जहाँ पे गहरी गुलाई होती है वहाँ से हमें टक्स का निशान लगाना है। और यहाँ पे हमें तिहाई हिस्से नीचे की तरफ छोड़ने हैं और दो हिस्सा ऊपर छोड़ना है। और यहाँ पे भी हमें एक हिस्से पे ही लमसम लगाने हैं। तो देखिए आप ऐसे ही निशान लगा सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से, आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब यहाँ पे हम गले की कटिंग कर लेंगे, उसके बाद हमारा फ्रंट पार्ट भी कंप्लीट हो जाएगा। तो इसके लिए आपको दोनों साइड भी टक्स का निशान लगा लेना होता है। तो देखिए अब यहाँ पे आपको बराबर करके कट करके दिखाते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने फ्रंट पार्ट को कटिंग कर ली है गले की पूरे अच्छे से। अब यहाँ पे आपको नीचे की साइड फोल्ड करके सिलना है। तो friends अगर आप चाहे तो अस्तर वाले भी बना सकते हैं। अब यहाँ पे हम फोल्ड करके इस साइड भी निशान लगा लेंगे। तो आपको क्या करना है, निशान को डार्क कर लेना है। उसके बाद ऐसे फोल्ड करके हाथ से दबाते हुए हम उस निशान को उस तरफ भी कर लेंगे। अब यहाँ पे आपको हल्का हल्का निशान दिखेगा उठाने के बाद, तो उस निशान को हम चौक से गाढ़ा कर लेंगे।
नहीं तो देखिए हल्का हल्का निशान दिख रहा है तो यहाँ पे आपको चौक से उस निशान को डार्क कर लेना है। तो ऐसे आपको डार्क कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पे आगे का पार्ट दोनों अलग करना है तो कर लीजिए, नहीं तो आप जॉइंट ही सिल लीजिएगा, क्योंकि मैं जॉइंट ही ज़्यादा सिलती हूँ। तो आप इसकी स्टिचिंग की वीडियो ज़रूर देखिएगा। अब यहाँ पे देखिए हमारा जो कपड़ा बचा है, इसमें से हम स्लीव निकालेंगे। तो स्लीव के लिए हमारा जो कपड़ा हम जिस तरफ़ से यूज़ होगा उस तरफ़ से यूज़ करेंगे। ये नहीं है कि हमारे पास कपड़ा ज़्यादा है तो उसको हम बेकार में सारे कपड़े को बर्बाद कर दें। तो देखिए यहाँ पे हमने इसको फोल्ड कर लिया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो जितना हमें स्लीव की चौड़ाई चाहिए हमें उतना फोल्ड करना है। तो यहाँ पे हमने टू फोल्ड कर लिया है। अब यहाँ पे ऐसे फोर फोल्ड हो गया। तो देख सकते हैं मैंने एक तरफ़ से कपड़ा यूज़ किया, एक तरफ़ से बाकी का कपड़ा हमारा बच गया है। तो सेम इसी तरीके से आपको कर लेना है। अब आपका जो भी ब्लाउज़ है, आपका उसको नाप लेना है और उसमें मार्जिन देते हुए आपको कटिंग कर लेनी है। तो देखिए यहाँ पे आपको ब्लाउज़ ऐसे स्लीव को नापना है। हाफ़ इंच इस तरफ़ छोड़ेंगे हम, हाफ़ इंच इस तरफ़। अगर आप विदाउट अस्तर के सिल रहे हैं तो आप आगे की तरफ़ एक डेढ़ इंच छोड़िएगा। तो अब हमें इस निशान को ऐसे गुलाई देते हुए आप ध्यान से देखिएगा, ऐसे हल्का हल्का गुलाई राउंडिंग देते हुए यहाँ से हमें सीधा कर लेना है। तो देखिए बिना inch tape के हम कितने अच्छे से यहाँ पे निशान को लगा लिया है। और आगे की तरफ़ तो आपको पता ही है, आप जितना मार्जिन छोड़ना चाहें छोड़ सकते हैं। अगर अस्तर वाला है सिर्फ हाफ़ इंच छोड़िए, बिना अस्तर के है तो एक से डेढ़ इंच छोड़ सकते हैं। अब यहाँ पे हम कट कर लेंगे इसको। तो देखिए हमने यहाँ पे कट कर लिया है। अब आगे से हम दोनों पार्ट को अलग कर लेंगे। तो देखिए आपको ऐसे आगे की तरफ करके इसको अलग कर लेना है। तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ लाइक करिएगा और शेयर करिएगा ज़्यादा से ज़्यादा, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा क्योंकि हम आपको ऐसे ही वीडियो देते हैं। तो देखिए अब यहाँ पे हमने हाफ इंच अंदर की तरफ गुलाई देते हुए निशान लगा लिया है। ये अब हम इसको बाद में कट करेंगे सिलते समय, क्योंकि हमारा आगे का पीछे हो जाता है, क्योंकि समझ नहीं आता किसी किसी को, तो हम आपको उसमें समझाएंगे पूरे अच्छे से। तो देखिए ये हमारा कपड़ा कितना सारा बच गया है। अब यहाँ से हम पाइपिंग निकालेंगे। तो अब आपको ये समझ में नहीं आ रहा होगा तो पाइपिंग हम कितना निकालें। तो फ्रेंड्स आप अपने पाइपिंग के अनुसार आप पाइपिंग निकालिएगा, क्योंकि कितने लोग सिंगल पाइपिंग लगाते हैं, कितने लोग डबल लगाते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम स्केल लिए हैं, स्केल के बराबर ही हम पाइपिंग लगा निकालेंगे। जितनी हमारी चौड़ी स्केल है उतना ही हम इस साइड भी कपड़े को छोड़ देंगे, यानी कि डेढ़ इंच तक हम निकालेंगे पाइपिंग। तो देखिए हमने इस साइड भी निशान लगा लिया है। सेम इसी तरीके से आप पाइपिंग की कटिंग कर सकते हैं और पाइपिंग हमारा बहुत ही परफेक्ट होगा। तो देखिए हमने यहाँ पे निशान लगा लिया है। अब इसको अच्छे से हम कट कर लेंगे और ऐसे ही हम बहुत सारे पाइपिंग कट कर लेंगे क्योंकि हमारे गले में एक ही में पाइपिंग से नहीं होगा। तो friends यहाँ पे आपको ध्यान देने वाली ये बात है क्योंकि हम देख रहे हैं तिरछे में ही कट क्यों कर रहे हैं, क्योंकि आपको सारी पाइपिंग तिरछे कपड़े में ही कट करना होता है। कितने लोग सीधे सीधे पट्टी कट के लगा लेते हैं और पाइपिंग सही नहीं बनता है तो बोलते हैं हमारी पाइपिंग तो सही नहीं बनी। तो friends ऐसा मत करिएगा, क्योंकि आप और में ही पाइपिंग लगाएंगे तिरछे कपड़े में कट करके तो आपकी पाइपिंग भी बहुत सही बनेगी और देखने में भी अच्छा लगेगा और आसान तरीके से आप सीख भी लेंगे। सीधी पाइपिंग नहीं बनती है, इसलिए देखिए हमने सारी पट्टियाँ और में कट कर ली हैं। अब यहाँ पे सिर्फ आगे की पट्टी बच बच गई है। तो ये हमारा जो पीछे का गले में कट करते हैं तो उसका कपड़ा हमारा जो बचा है इसका हम यूज़ कर लेंगे, क्योंकि ये कपड़ा वेस्ट हो जाता है तो इसका हम यूज़ कर लेंगे और बीच से हम कट कर लेंगे और ये हमारे फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट की दोनों की पट्टी बन जाएगी। तो friends ये ध्यान देने वाली बात है कि इसकी लंबाई हमारे फ्रंट पार्ट के पट्टी के बराबर होनी चाहिए, जितने हमारे फ्रंट पार्ट का हिस्सा है उतना होना चाहिए। तो देखिए हमारा फ्रंट पार्ट है और ये हमारा बैक पार्ट है और हमारी नीचे पट्टी है, ये हमारी स्लीव है और ये हमारी सारी पाइपिंग्स है। तो friends सारी ब्लाउज़ की कटिंग हो गई है बहुत ही आसान तरीके से और कम से कम समय में। तो अगर आप पहली बार कपड़े पे कट कर रहे हैं तो इस वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा पूरा। पसंद आएगा तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। अब यहाँ पे सारे पार्ट्स को हम खोल के आपको दिखाते हैं यहाँ पे।
तो friends देखिए यहाँ पे सारे पार्ट्स को हमने कट कर लिया है। तो आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए कैसा लगा। Thank you. धन्यवाद।